Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे वसीम अल्ताफ साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है और खासकर भारत और Pakistan के रिश्तों पे गहरी नजर और खास पकड़ रखते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी सी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
Pakistan का एक ये भी मानना या Pakistan के लोगों का जो पॉलिसी मेकर्स हैं या जिनके हाथ में पावर है, उनका ये भी ख्याल है कि Pakistan इस रीजन में जिस जगह पर है तो हर कंट्री को हमारी जरूरत पड़ेगी, हमारे बगैर तो गुजारा ही कोई नहीं। क्या ये बात सही है?
नहीं, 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 ऐसा नहीं है जी। अब अब वो दौर गुजर गया है, अब हालात बहुत आगे जा चुके हैं। अब अब ये बात नहीं है कि हर कोई आपका मोहताज है और हर कोई आपसे पूछ के कुछ करेगा, ऐसा नहीं है। अब आप अ, को लोग देखेंगे, आप दुनिया देखेगी आपको, ठीक है जी, आप राह रास्त में हैं, काम कर रहे हैं, आप जो अ, एक एक स्पिरिट ऑफ द टाइम है उसके मुताबिक चल रहे हैं, तो लोग आपके साथ चलेंगे। अगर आप अ, अपनी पॉलिसी बदल लेंगे और हर किसी से आप लड़ाई भी लेंगे और फिर आप कहेंगे कि हर कोई आपके साथ तआवुन भी करे, तो ऐसा नहीं होगा। वो चंद दिन तक चलेगी पॉलिसी, उसके बाद फिर वो सब कुछ जो है वो बिल्कुल बराबर हो जाएगा। तो आपको लॉन्ग टर्म एक फॉरेन पॉलिसी बनानी है और उस फॉरेन पॉलिसी ही के अंदर जो है आपने देखना है कि इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज कहाँ-कहाँ पे हैं और उनको कैसे एक्सप्लॉइट करना है, जैसे बाकी मुल्क करते हैं।
हम्म। सर 10 साल हो गए CPEC को, उन्होंने केक भी काट लिया है 10 साल होने का CPEC को, और बकौल चाइना के 65 बिलियन डॉलर अभी तक उसमें इन्वेस्ट किया जा सकता है, लेकिन कोई रिकॉर्ड नहीं है कहीं पे, आ, बताया नहीं जा रहा Pakistan की तरफ से कि वो 65 बिलियन डॉलर कहाँ लगाया, कौन सी सड़क बना दी, कौन सी बिल्डिंग बना दी, क्या कर दिया, किसको रोजगार दे दिया, कौन सा प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ, ये सब कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, कहीं पे कुछ रिकॉर्ड नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि CPEC का जो है वो एक बार फिर जब इमरान खान आए बंद कर दिया गया, शहबाज शरीफ आए फिर शुरू कर दिया, अब पता नहीं कितने दिन चलेगा। लेकिन दूसरी तरफ अफगानिस्तान और ईरान और इंडिया मिलके चाबहार पोर्ट को डेवलप कर रहे हैं और यकीनन वो उसको बना भी देंगे। फिर क्या हैसियत रह जाएगी इनकी, क्या वैल्यू होगी CPEC की?
अच्छा, वो आप अ, कह रही हैं ना कि वो 65 बिलियन डॉलर्स जो है उनका रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है, तो मेरा ख्याल है उससे पहले जब ये CPEC एग्रीमेंट हुआ था, उसकी जो टर्म्स एंड कंडीशंस थी, बाय द वे वो भी अवेलेबल नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो मेरा ख्याल है पहले उनको तलाश कर लें कि वो कहाँ पे हैं और उनको जरा पढ़ लें, तो फिर इधर भी आ जाएंगे। ठीक है जी। तो CPEC जो है ये किन टर्म्स एंड कंडीशंस के तहत ये मुआहदा किया गया और कौन-कौन इसमें सिग्नेटरीज थे और क्या चीज़ें तय की गई थी कि की जाएँगी और उनमें से कितने ऑब्जेक्टिव्स अचीव हुए अब तक। और वो जो 65 बिलियन डॉलर्स की आप बात कर रही हैं, वो पैसा किधर गया, कहाँ गया?
हम्म।
और अ, कौन-कौन से प्रोजेक्ट्स जो हैं वो अ, हमने देखे, लगाए गए। ग्वादर अभी आप देखें वो अ, वहाँ पे मेरा ख़्याल है कुछ वो शायद सैलाब से बचाव के लिए कुछ पैसा इन्वेस्ट किया गया हो वहाँ पे।
हम्म।
वैसे तो वो डूबा हुआ था सारा।
बिल्कुल।
ग्वादर जो है, जो कि हब था, एक इकोनॉमिक हब था, उसकी हालत आप देख लें कि क्या हुई है अभी।
बिल्कुल ऐसा ही है।
तो अब ये सारी चीज़ें जो है ना, ये बड़ी मिस्टीरियस हैं। ये सारी चीज़ें अब ये देखें ना, ये एक बहुत बड़ा एक हवा फ्लॉ है कि चीज़ें ये पार्लियामेंट में डिस्कस नहीं की जाती। कौमी सलामती के नाम पे बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं जो कि अवाम के सामने नहीं लाई जाती। वो लाई जाएँगी तो फिर उसकी अकाउंटेबिलिटी भी होगी ना। अगर एक चीज़ आप खुफ़िया रखेंगे, एक चीज़ को आप मंज़र-ए-आम पे आने ही नहीं देंगे, तो उसकी अ, क्या फाइनली अ, वो वो उसका उसके क्या बेनिफिट्स हैं, वो चीज़ कितनी अ, कौमी मफ़ाद में रही या नहीं रही, तो वो तो फिर उस वक़्त तय होगा ना जब सारा सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स सब सामने हो। अब वो कॉन्फिडेंशियल है, वो अभी आप खुद बता रही हैं कि वो 65 बिलियन डॉलर्स जो अ, खर्च हुए, 65 बिलियन डॉलर्स कहा ना आपने?
जी जी जी।
तो वो उसका हिसाब-किताब किधर है?
दस साल में ना सर, दस साल में ये बताया जा रहा है, लेकिन चाइना की तरफ से, लेकिन उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ सर, जैसे मैंने कहा कि भारत और उसके साथ ईरान, अफगानिस्तान मिलके चाबहार पोर्ट को एक्टिव कर रहे हैं, वहां पे अगर काम शुरू हो गया तो इसकी क्या वैल्यू रह जाएगी CPEC की? तो ऐसे ही नहीं बन के दे रहा।
एग्ज़ैक्टली, देखें दुनिया तो बहुत तेज़ी से आगे जा रही है ना, दुनिया तो इंतज़ार नहीं करती किसी का।
हम्म।
आपने दुनिया के साथ वो तरक्की की दौड़ में शामिल होना है। अगर आप तरक्की की दौड़ में शामिल हो गए, तो ठीक है, अगर आप ने आप सोचते रहे यार कि इस ट्रेन पे बैठूँ या उस ट्रेन पे बैठूँ, कौन-सी ट्रेन मुझे लेके जाएगी आगे, तो फिर तो आप वो प्लेटफ़ॉर्म पे खड़े रहेंगे, फिर आपको पता चलेगा जी कि वो तो जी 10 साल हो गए हैं, आप वहीं खड़े हैं और ट्रेन पता नहीं कहाँ से कहाँ जा चुकी है।
हम्म। हम्म। क्योंकि सर आप देख ही रहे हैं कि ईरान हो या अफगानिस्तान हो, वहां पे इंडियन डेलीगेशन जा रहे हैं, उनसे बातचीत कर रहे हैं, चीजें आगे बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं।
तो
हम अपने चौधरी बने हुए इस्लामिक कंट्री के बस।
हाँ, बस वो मतलब अब अ, हम हम यहाँ पे अ, I don't know कि हम किस तरफ जा रहे हैं, किस सिम्त में जा रहे हैं और क्या चीज़ हम अ, मतलब बनना चाह रहे हैं। हमारा मतलब हर चीज़ जो है वो कन्फ्यूज़न में है, शदीद तरीन कन्फ्यूज़न। कि अभी आप ये देख लें कि अभी अ, अ, ये पता नहीं है कि फॉरेन मिनिस्टर कौन होगा। और अगर फलाँ बंदा फॉरेन मिनिस्टर होगा, तो फिर उसके साथ सुना है कि 1-2 बंदे और भी अटैच किए जा रहे हैं, उसको बैलेंस में रखने के लिए। और वो दोनों उसके ऊपर नज़र रखेंगे। वो फिर शायद उन पे नज़र रखे।
<laughs>
मतलब यानी ये ये जिस मुल्क में हालात हों कि फॉरेन मिनिस्टर जो है उसकी अपॉइंटमेंट से पहले आप ये अ, करें कि कुछ एडवाइज़र भी साथ के जी ज़रा इसको तुमने देखना है यार ये बंदा सही फैसले कर रहा है या नहीं। जहाँ पे इस किस्म के हालात हों वहाँ पे फिर आप मुझे बताएँ ना कि क्या फॉरेन पॉलिसी होगी?
हम्म।
और जहाँ पे फाइनेंस मिनिस्ट्री में एक बैंकार को लगाया जा रहा हो जो बैंकिंग करता रहा है सारी ज़िंदगी।
हम्म।
जिसको पता ही नहीं है एक यानी मैक्रो इकोनॉमिक्स का और इकोनॉमिक पॉलिसी मेकिंग का और इकोनॉमिक्स और पॉलिटिक्स के दरमियान जो ताल्लुक है उसका, वो बंदा क्या करेगा वहाँ पे बैठ के? तो जब यहाँ पे इस तरह की जहाँ पे डिसीज़न मेकिंग हो रही हो, इतना कन्फ्यूजन हो, वहाँ पे क्या पॉलिसी बननी है? तो ये हालात हैं इस वक़्त।
सर पहले भी यही होता रहा है, पहले पीडीएम वन बनी थी, अब पीडीएम टू बनी है। इमरान खान को इन्होंने किस डर खौफ की वजह से इस कदर बंद कर रखा है कि कोई उनको इलेक्शन में भी हिस्सा नहीं लेने दिया।
हाँ। बस वो फिर ये है कि वो अब आप जानती हैं अब इस पे हम क्या बात करें कि क्या हालात हैं इस वक़्त। तो मुझे तो कोई बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं है कि ये जो मौजूदा सेटअप है, ये कोई कॉन्क्रीट स्टेप्स ले पाएँगे। क्योंकि इ इतने मुख्तलिफ सोर्सेज़ से इनपुट आ रही होगी और वो इतनी कन्फ्लिक्टिंग होगी कि उसकी रोशनी में कोई एक बड़ा फ़ैसला लेना मुमकिन नहीं होगा। तो आपको तो फ़ैसले लेने पड़ते हैं ना आपको तो आपको तो तल्ख़ फ़ैसले लेने पड़ते हैं। बिटर आपको एक पिल निगलनी पड़ती है। जो ये नहीं कर सकेंगे इस तरह से।
सर सारी दुनिया में अगर हम भारत में ही देखें तो बल्कि सारी दुनिया में ही जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पढ़ाई जा रही है, साइंस में लोग आगे बढ़ रहे हैं। आप खुद एक दिन पहले डॉक्टर परवेज भाई के यहाँ होकर आए हैं, तो वो मतलब इस किस्म के साइंटिस्ट और ये हमारे यहाँ बहुत कम हो गए। अब मरियम नवाज का कहना ये है कि जी पंजाब के स्कूल और कॉलेजेस में जो जितने भी तालीमी इदारे हैं वहाँ पे पंजाबी पढ़ाई जाएगी। मतलब आप ना साइंस की बात कर रहे हैं ना आप मैथ्स की बात कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात नहीं कर रहे, कोई जो दुनिया में जो चीज चलती हो नहीं। अब पंजाबी पढ़ाने का क्या नया जो एक इन्हें इन्होंने निकाला है, आपको लगता है कि ये ठीक है?
जी, वो असल में आ, वो तो ऑलरेडी बच्चे हमारे पंजाबी घर में बोलते हैं, पंजाबी एक फंक्शनल लैंग्वेज है।
हुँ। हाँ। बिल्कुल, घर में बात कर सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है, लेकिन स्कूल में पढ़ाना।
कर सकते हैं। स्कूल में अच्छा उर्दू वैसे कौमी ज़ुबान है, अंग्रेज़ी जो है वो हमारी सरकारी ज़ुबान है, मज़हबी ज़ुबान अरबी है, कौमी तराना फ़ारसी में है।
हुँ। हुँ, हुँ।
ड्रामे हम तुर्की के पसंद करते हैं, फ़िल्में हमें हिंदी की अच्छी लगती हैं।
<chuckles>
दो दोस्ती हमारी जो समंदर से गहरी है और माउंट एवरेस्ट से ऊँची है, वो चीन के साथ है। तो ये ये भी एक प्रपोज़ल थी कि चीनी भी पढ़ाई जाए। सिंध में बाकायदा तौर पे इस पे बड़ा काम हुआ था कि चीनी चीनी ज़ुबान पढ़ाई जाए।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो मेरा ख़्याल है हम ज़ुबानें जो हैं वो उनमें ज़रा ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं कि ज़ुबानें बच्चों को सिखाएँ, बजाए इसके कि उनको हम साइंस और टेक्नोलॉजी सिखाएँ।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी और वसीम अल्ताफ साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे इन दोनों ने न सिर्फ चर्चा की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, बल्कि जो भारत के रिश्ते हैं खासकर मुस्लिम देशों के साथ, चाहे हम बात करें अफगानिस्तान या ईरान के साथ, वो बढ़ते जा रहे हैं। जैसे कि आपने देखा कि इंडियन डेलीगेशन जो है वो अभी अफगान तालिबान से भी मिला था, जहां पे भारत और अफगानिस्तान के बीच में काफी इंपॉर्टेंट डील्स होने जा रही हैं, जिसे देख के पाकिस्तानियों को तकलीफ तो है ही, क्योंकि Pakistan का जो CPEC है वो एकदम फ्लॉप हो चुका है। जैसे कि Arzoo kazmi जी ने बिल्कुल सही कहा, Pakistan को चौधरी बनने की आदत है और एक तरफ भारत जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कर रहा है और पाकिस्तानी अभी भी अपने स्कूलों में पंजाबी पढ़ाई जाने की बात कर रहे हैं। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी मजेदार और जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।